तो फैनली दूस्तों मैं वापस हो चुका हूँ क्योंकि मुझे आगे जाना था लेकिन आगे नहीं जा पाया मैं हम और उयुकRE आति जाना था था नहीं है आप अपने देखा रशजे आत्यू रहे caष फिर आला मैं कल आपको दिखां का वी आटारी आज़ा, तो गायँ सूचे कि हम अपने जोनों बच्ची को लेकर जाएंगे और गुमाएंगे लेकिन यहां एक जो रास्ता का जू हलात है हम वहां तक नहीं जा सकते हैं Hebrews 25 पर हम लोग वापस आगये हैं साम औि हूगा हम सोचे थे कि जल्दी से जाएंगे इदर से और वहाँ उदर जाके थोड़ा उदर गुम के और आ जाएंगे लेकिन दोस्तों आगे नहीं जा सकते हैं और गंदगी तो बहुत है तो हम जहां भी जाते हैं मतलब हम अपने गाउं में हम कहीं भी जाते हैं हम कहीं भी जाते हैं अभी जिसे हम खेट के तरह पाएं अभी वहां पर देख रहे हैं एक मस्जिद भी दिखाए दे रही हैं कहीं भी जाते हैं दोस्तों तो हर जग है मतलब यहां का जो मौल मतलब बहुत ही खराब हम आगे नहीं जा सकते हैं पूरा कीचर कीचर हो गया है मतलब कहीं भी ऐसा रास्ता नहीं है जो हम से पार करके हम कहीं आगे जा सकते हैं ऐसा हाल है गाउं का तो हाल आपको दिखाया है यह गाउं का तो कितना बुरा हाल है और यहां का भी बहुत बुरा हाल है आपको मालूम है मैं मुंबे में काम करता हूं लेकिन फिलाल काफी दिन के बाद में गाउं आया मैंने सुचा कि चलो यहां पर भी वीडियो बना लेंगे लेकिन जहां भी देखिए जहां भी अगर आपको देखाएंगे हम बच्चे को भी अपने साथ लाइते चलो गुमा ल मत पूछो गरीबी इतना है इस गाउं में मत पूछो शिर्व अपने घर अगर को अपने घर में भी जाएगा दोस्तों तो बहुत ही बुरा हाल है ऐसा बुरा हाल है इस जगाउं का इसको का है एए लिए जैकर आपका है आप आप अब आप कि पालेन और गाइस बच्चे लोग भी है जो आगर चाहेंगे इस मैदान में खेलना तो दोस्तों खेलने सकते हैं कितना पुरा हाल है और मैं भी घूमने के लिए लेकिन मैं वापस आ चुका हूं और जो भी उदर जाएगा गंदगी में जाना पड़ेगा निकाल कि देखते हैं चोटे-चोटे बच्चे भी इदर खेलने के लिए हैं तो चली दो तो मिलते हैं वीडियो बने रहे हैं तो फि पानी है बनाए है अब गीर जाती है कहीं भी जाने के लाइक नहीं है इतना गरीबी है ने दोस्तों से गाओं में मत पूछो काफी गरीबी है